Hello friends, welcome to our new video of Eris Lifesciences Limited. तो फ्रेंड्स, Eris Lifesciences के बारे में जो है Q4 के एस्टिमेट्स आ चुके हैं, जो कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहने वाले हैं, जो कि डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे इस पर्टिकुलर शेयर में डिसीजन मेकिंग कैसी कर सकते हैं आप लोग। तो डेफिनेटली जो है यहाँ पे हम कवर करेंगे सारे कुछ पॉइंट्स की किस तरीके के रिजल्ट्स रह सकते हैं Q4 के 2022 में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों के लिए, अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यह हेल्प के लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा फ्रेंड्स आपकी लाइफ में से, लेकिन इससे मुझे बहुत बड़ी हेल्प होगी और आपको भी टाइम टू टाइम सारे कंपनीज के Q4 के रिजल्ट जो आने वाले समय में आते रहेंगे वो सब जो है हम प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे ऑन टाइम। और उसके लिए प्लीज़ बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा। यहाँ पे अगर वन ईयर का चार्ट हम देखेंगे Eris Lifesciences Limited का, यहाँ पे आप देख सकते हो इसने 576 का लो बनाया था, जहाँ पे 863 का हाई बनाया था। यहाँ पे ये ट्रेड कर रहे हैं सेवन not to पे। और यहाँ पे जो है फ्रेंड्स जो एस्टिमेट्स है उसके ऊपर जाते हैं हम quickly. Eris Lifesciences Q4 PAT यानी profit after tax seen up 30.7% year on year to rupees 89.2 crore. Prabhudas Lilladher की तरफ से ये अपडेट दिया है और ये एस्टिमेट जो है काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं यहाँ पे, जहाँ पे 30.7% की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ जो है एक्सपेक्ट की जा रही है, जहाँ पे नेट सेल्स जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 12.2% से जो ईयर ऑन ईयर रहेगा ग्रोथ करेंगे, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे जो है 6.1% जो है डाउन रहेंगे, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है एस्टिमेट्स में। लेकिन ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे अगर हम बात करेंगे तो काफ़ी अच्छी जो है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहने वाली है। तो डेफिनेटली एक पॉजिटिव मूव हो सकता है। आने वाले कुछ समय में हमें एग्जैक्ट डेट और जो एक्चुअल रिजल्ट्स है वो पता चलेंगे, वो आपको हमारे चैनल के थ्रू ऑन टाइम मिल जाएंगे। उसके लिए प्लीज़ भूलना मत कि आपको सब्सक्राइब बटन हिट करना है और बेल आइकॉन दबाना है। Thank you for watching this video.